Good morning everyone, welcome to GKToday. आज है 13 January, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. इससे पहले बहुत लोग, अ, जो भी वीडियो बनता है उसके पीडीएफ को डिमांड करते हैं, तो 2 से 3 दिन के अंदर मैं आपको एक प्लेटफॉर्म बता दूंगा, वहां से जाकर के आप सारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी तक जितने भी current affairs मैंने बताए हैं उन सारे का पीडीएफ भी मैं उस प्लेटफॉर्म में डाल दूंगा। किस भारतीय राज्य ने ऑनलाइन कक्षाओं में भाग लेने के लिए कॉलेज के छात्रों को मुफ्त डेटा कार्ड की घोषणा की है? तो मुफ्त डेटा कार्ड की जो घोषणा की है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार कॉलेज छात्रों को अप्रैल 2021 तक ऑनलाइन कक्षाओं में भाग लेने के लिए 2 जीबी प्रतिदिन का मुफ्त डेटा कार्ड प्रदान करने जा रही है। और अभी तमिलनाडु क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि तमिलनाडु एक, तमिलनाडु के अंदर एक नया डिस्ट्रिक्ट बन के आया है, वो है थर्टी एट्थ डिस्ट्रिक्ट और इसका नाम है माइलादुथुरई डिस्ट्रिक्ट। माइलादुथुरई डिस्ट्रिक्ट। और ये किससे कार्व आउट करके बना है? तो ये नागापट्टनम डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना है, नागापट्टनम डिस्ट्रिक्ट। तमिलनाडु से रिलेटेड कुछ और बातों को देख लेते हैं। यहाँ के सीएम हैं इडापट्टी करूपा पलानीस्वामी, गवर्नर है श्री बनवारी लाल पुरोहित। यहाँ पे अभी हाल ही में हल्दी अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई है। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार बाजार कर्ज के मामले में तमिलनाडु शीर्ष स्थान पर है। यहाँ पे रिसेंटली अभी कोविड संदिग्ध वार्ड शुरू किया गया है। रसायन और पेट्रोकेमिकल्स विभाग ने देश में कुल 10 प्लास्टिक पार्क स्थापित करने को मंजूरी दी है, जिसमें तमिलनाडु राज्य भी शामिल है। आदि पेरुक्कु, जिसे आदि मानसून त्योहार के रूप में माना जाता है, तमिलनाडु में ये मनाया जाता है। और तमिलनाडु के विरुधुनगर जिले को केंद्र सरकार के द्वारा राज्य का पहला पूर्ण डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला जिला चुना गया है। और ये भी याद रखिएगा कि तमिलनाडु जो है ये मत्स्य उत्पादन के लिए, मतलब कि फिश प्रोडक्शन के लिए टॉप पे है। राष्ट्रीय युवा सांसद महोत्सव का पहला संस्करण किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था 2019 में। पहला राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव मतलब कि नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल फरवरी 2019 में आयोजित किया गया था। और इस महोत्सव का दूसरा संस्करण जो है ये दिसंबर 2020 में, दिसंबर 2020 में शुरू किया गया था। जिला और राज्य स्तर के कार्यक्रमों के बाद अंतिम कार्यक्रम हाल ही में संसद के सेंट्रल हॉल में आयोजित किया गया। तो पहली बार जो राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का जो संस्करण है वो 2019 में आयोजित किया गया था। नोएडा से किस हाई स्पीड रेल परियोजना के लिए लिडार सर्वेक्षण शुरू किया गया है? लिडार मतलब light detection and ranging survey. तो याद रखिएगा Delhi Varanasi high speed rail corridor के लिए light detection and ranging survey हाल ही में ग्रेटर नोएडा, ग्रेटर नोएडा से शुरू किया गया। इस सर्वेक्षण के तहत एक हेलीकॉप्टर एरियल लिडार और इमेजरी सेंसर के साथ सुसज्जित किया गया है। और जो पहली उड़ान है ये 3-4 महीनों में जमीनी सर्वेक्षण से संबंधित और आंकड़ों और विवरणों को कैप्चर किया है। इस सर्वेक्षण में 60 मेगापिक्सल के कैमरों का उपयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा, light detection and ranging survey इसका सर्वेक्षण शुरू किया गया है नोएडा से और इस रेल परियोजना का नाम है Delhi Varanasi high speed rail corridor. विश्व हिंदी दिवस किस शहर में आयोजित प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन की वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है? तो अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो को देखा होगा तो इसको मैंने डिस्कस ऑलरेडी कर रखा है। 1975 में पहली बार वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस हुआ था। कहाँ पे? ये हुआ था नागपुर के अंदर, नागपुर के अंदर। तो विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 January को मनाया जाता है और यह 1975 में नागपुर में आयोजित पहले विश्व हिंदी सम्मेलन की वर्षगांठ को मनाता है। विश्व हिंदी दिवस पहली बार 2006 के अंदर, उसमें प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह थे, 2006 में पहली बार ये मनाया गया था। अब कुछ और इंपॉर्टेंट डेट्स को देख लेते हैं। 10 January को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और भारत में कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 सितंबर को। 12 January को नेशनल यूथ डे, किसकी याद में? Birthday of Swami Vivekananda. 15 January को आर्मी डे, 24 January को नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मतलब कि राष्ट्रीय बालिका दिवस। अच्छा, एक और बात, 24 January को मनाया जाता है क्या? नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मतलब कि राष्ट्रीय बालिका दिवस। अगर मैं अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की बात करूं तो मतलब कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे, तो ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। और अगर मैं अंतर्राष्ट्रीय वुमेन्स डे की बात करूं तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, ये मनाया जाता है 8 मार्च को। तो ये तीनों पॉइंट्स को याद रखिएगा। 25 January को मनाया जाता है नेशनल टूरिज्म डे और इसी दिन वोटर्स डे भी मनाया जाता है। तो भारत के अंदर नेशनल टूरिज्म डे ये 25 January को मनाया जाता है, लेकिन अगर विश्व की बात करें पूरे वर्ल्ड लेवल पे तो ये 27 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड टूरिज्म डे। 30 January को नेशनल मार्टियर्स डे और वर्ल्ड एंटी लेप्रेसी डे ये 30 January को मनाया जाता है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण मतलब कि ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार किस भारतीय राज्य में वेनेडियम के भंडार हो सकते हैं? तो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण मतलब कि ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इनके अनुसार अरुणाचल प्रदेश राज्य के अंदर, option C is the right answer, Arunachal Pradesh राज्य के अंदर वेनेडियम के भंडार हो सकते हैं और यह भारत का वेनेडियम का प्रमुख उत्पादक हो सकता है। वेनेडियम एक उच्च मूल्य की धातु है जिसका उपयोग स्टील और टाइटेनियम को मजबूत करने के लिए किया जाता है। तो याद रखिएगा, अकॉर्डिंग टू जीएसआई मतलब कि ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इनके अनुसार अरुणाचल प्रदेश राज्य के अंदर वेनेडियम के भंडार हो सकते हैं।
निशिता और दीक्षा किस केंद्रीय मंत्रालय की पहल है? तो ये है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने प्रवासी बच्चों की पहचान, प्रवेश और सहायक शिक्षा के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इन दिशा निर्देशों में स्कूली बच्चों के लिए सतत शिक्षा मतलब कि continued education for out of school children और विशेष आवश्यकता वाले बच्चे मतलब कि सी डब्ल्यू एस एन, जागरूकता सृजन और समर्थन शामिल हैं। इसमें निशिता प्रशिक्षण मॉड्यूल और दीक्षा पोर्टल के द्वारा अध्यापकों की क्षमता निर्माण भी शामिल है। तो याद रखिएगा, निशिता और दीक्षा जो है ये शिक्षा मंत्रालय के की एक पहल है। और ये भी याद रखिए कि अभी हाल ही में जो लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला, इन्होंने स्कूली बच्चों के लिए, स्कूली बच्चों के लिए, कॉलेज के अंदर जो बच्चे हैं, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो बच्चे हैं, उनके लिए एक अभियान शुरू किया है जिसका नाम है नो योर कॉन्स्टिट्यूशन। अब कौन सा मंत्रालय किनके पास है एक बार नजर डाल लेते हैं। नितिन गडकरी के पास है ministry of road transport and highway और मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमईज मतलब कि micro small and medium enterprise. Ramesh Pokhriyal Nishank इनके पास है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, शिक्षा मंत्रालय इन्हीं के पास है। Thawar Chand Gehlot ministry of social justice and empowerment और श्री पीयूष गोयल के पास है रेलवेज है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और ministry of consumer affairs, food and public distribution. केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा किस क्षेत्र के लिए single window clearance system launch किया जाएगा? तो ये किया जाएगा, केंद्रीय गृह मंत्री जो है वो है अमित शाह। इन्होंने कोयला के खदानों के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम इसे लॉन्च करेंगे और यह कोयला खदानों के सुचारू और निर्बाध कामकाज के लिए मंजूरी प्राप्त करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। और हाल ही में अमित शाह ने अभी के नाइन जर्नल को भी लॉन्च किया था। वन्य जीवों के सुरक्षित आवागमन के लिए आधारभूत संरचना बनाने के लिए कौन सा मंत्रालय 1200 करोड़ रुपए खर्च करेगा? तो ये है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय राष्ट्रीय राजमार्गों पर वन्य जीवों की सुरक्षित आवाजाही के लिए बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए 1200 करोड़ रुपए खर्च करेगा। इसमें पेंच नेशनल पार्क से गुजरने वाले नागपुर जबलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग और गढ़चिरौली चंद्रपुर और चिमूर वडोदरा राजमार्गों पर अंडरपास के निर्माण सहित बुनियादी ढांचे का निर्माण शामिल है। तो याद रखिएगा, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय जो है ये 1200 रुपये खर्च करेगा। किसके लिए? वन्य जीवों के सुरक्षित आवागमन के लिए, आवागमन के लिए। हाल ही में अभी एक बस सर्विस को लॉन्च की जा रही है जिसका नाम है भ्रमण सारथी। ये किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये की गई है आसाम राज्य के द्वारा।
आसाम के जो मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, इन्होंने महिलाओं और वरिष्ठ नागरिकों के लिए मुफ्त और समर्पित सेवा के लिए 25 गुलाबी बसों का उद्घाटन किया है। इन बसों को भ्रमण सारथी योजना के तहत लॉन्च किया गया है। यह मुफ्त परिवहन सेवा आसाम राज्य परिवहन निगम द्वारा पहली बार गुवाहाटी में शुरू की गई है। तो ये कहाँ शुरू हुई है? ये हुई है गुवाहाटी के अंदर। और आसाम के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है जगदीश मुखी। यहाँ पे हाल ही में भी एक रेडियो प्रोग्राम लॉन्च किया गया था जिसका नाम था प्रज्ञा। अरुणोदय और धन्वंतरी योजना हाल ही में आसाम गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है और भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ भी यहीं पे देखा गया है। और भारत के अंदर पहला जो मल्टी लॉजिस्टिक पार्क भी खुला है वो भी खुला है आसाम के अंदर। अमेरिका ने हाल ही में किस देश पर लगाए गए प्रतिबंधों को हटाने की घोषणा की है? तो अमेरिका जो है ये ताइवान से सारे प्रतिबंध हटा लेगा। संयुक्त राज्य के विदेश मंत्री जो है माइक पॉम्पियो अमेरिका के, ने घोषणा की कि विदेश विभाग ताइवान के साथ प्रतिबंध हटा रहा है और यह कदम ताइवान के साथ अमेरिका के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने का एक प्रस्ताव है। अमेरिका जो है यह भी न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि यहाँ के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन और वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस, इन्हें टाइम मैगजीन के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है। इसके अलावा अमेरिका ने अभी हाल ही में टर्की पे सैंक्शन लगाया है और अमेरिका ने हाल ही में मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को पारित किया है, जिसके अंदर जो भी पाकिस्तानी महिलाएं हैं उन्हें उच्च शिक्षा के लिए 50% स्कॉलरशिप दिया जाएगा। विकासशील देशों में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियानों के लिए किस देश ने एक बिलियन अमेरिकी डॉलर जुटाए हैं? तो ये देश है यूनाइटेड किंगडम। ये देश अभी पूरा फिर से लॉकडाउन में आ गया है। यूनाइटेड किंगडम ने विकासशील देशों में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियानों के फंड देने के लिए वैश्विक दाताओं से एक बिलियन अमेरिकी डॉलर जुटाए हैं। इस लक्ष्य, इसका जो लक्ष्य है वो बिरानवे विकासशील देशों में एक अरब कोरोना वायरस टीकों का वितरण करना है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिख के बताइए कि बोरिस जॉनसन जो है ये चीफ गेस्ट होने वाले थे 26 January के अंदर, लेकिन इन्होंने अपना दौरा रद्द कर दिया है। तो जो भारत के अंदर 26 January को भारत की यात्रा पे हो। तूफान फिलोमेना किस देश को प्रभावित किया है? तो ये देश है स्पेन। डीआरडीओ ने, मतलब कि defence research and development organisation, जिनके जो चेयरमैन है वो हैं जी सतीश रेड्डी, इसने किस सशस्त्र बल को लैंडिंग गियर सिस्टम को मानव रहित हवाई वाहनों के लिए सौंप दिया है? तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन लैंडिंग गियर सिस्टम को मानव रहित हवाई वाहनों के लिए भारतीय नौसेना को सौंप दिया है। भारतीय नौसेना मतलब कि इंडियन नेवी।
तापस यूएवी और स्विफ्ट यूएवी। तापस यूएवी मतलब कि अनमैन्ड एयर व्हीकल और स्विफ्ट यूएवी के लिए लैंडिंग गियर सिस्टम स्वदेशी रूप से डीआरडीओ की एक इकाई लड़ाकू वाहन अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान सीवीआरडी द्वारा निर्मित की गई है। तो याद रखिएगा, डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के लिए लैंडिंग गियर सिस्टम को मानव रहित मतलब कि अनमैन्ड एयर व्हीकल वाहनों के लिए सौंप दिया है। हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? वो है general Bipin Rawat. Air chief marshal कौन है? यह है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ नौसेना के प्रमुख कौन है? यह है एडमिरल करमबीर सिंह। पश्चिमी घाट में पारिस्थितिक हॉटस्पॉट सिरुवानी के नाम पर हाल ही में किस कीट की एक नई प्रजाति का नाम रखा गया है? तो ये है फ्रूट फ्लाई। फ्रूट फ्लाई की एक नई प्रजाति तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में खोजी गई है और इसका नाम सिरुवनी के नाम पे रखा गया है। सिरुवनी को पश्चिम घाट में एक पारिस्थितिक हॉटस्पॉट माना जाता है। फ्रूट फ्लाई फ्रंटा सिरुवनी दुनिया भर में 104 ज्ञात प्रजातियों और भारत भर में 14 प्रजातियों की सूची में एक नई प्रजाति है। तो इसका सही आंसर है फ्रूट फ्लाई। 12 लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण तक पहुंचने वाली दूसरी भारतीय कंपनी कौन सी है? तो यहां पे देख सकते हैं आप, ये है Tata consultancy services. Option C is the right answer. और इनके चेयरमैन कौन है? इनका नाम है राजेश गोपीनाथन। राजेश गोपीनाथन ये टीसीएस के चेयरमैन है। अगर आपसे पूरे टाटा ग्रुप का चेयरमैन पूछा जाए तो ये हैं एन चंद्रशेखरन। एन चंद्रशेखरन ये पहले टीसीएस के चेयरमैन थे, लेकिन अब फिर इन्हें टाटा ग्रुप का पूरा। प्रारंभ जो हाल ही में खबरों में था, ये किस योजना से संबंधित शिखर सम्मेलन है? तो प्रारंभ जो है ये स्टार्टअप इंडिया से संबंधित शिखर सम्मेलन है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग मतलब कि डीपीआईआईटी प्रारंभ स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट का आयोजन 15 और 16 January 2021 को करेगा। इस शिखर सम्मेलन में दुनिया भर के शीर्ष नीति निर्माताओं, शिक्षाविदों और उद्योग, स्टार्टअप और इनोवेटर्स के भाग लेने की उम्मीद है। मास्टर कार्ड द्वारा संयुक्त रूप से तैयार किए गए डिजिटल इवोल्यूशन स्कोर कार्ड में भारत को क्या रैंक मिला है? तो भारत को मिला है चौथा रैंक। डिजिटल इवोल्यूशन स्कोर कार्ड को मास्टर कार्ड की साझेदारी में फ्लेचर स्कूल टफ्ट्स विश्वविद्यालय द्वारा विकसित किया गया है। हाल ही में इसका तीसरा संस्करण जारी किया गया। इसमें भारत के ब्रेकआउट अर्थव्यवस्थाओं में चौथे स्थान पर है, जिसका अर्थ है जिसका अर्थ है वह देश जो बहुत तेजी से डिजिटल हो रहा है। तो उसमें भारत की जो रैंक है वो है फोर्थ। सिरुवानी पहाड़ियां, जिन्हें तितली सुपर हॉटस्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया, यह किस राज्य में स्थित है?
तो अभी हम लोगों ने इसे देखा था, यह है तमिलनाडु राज्य में। C. The nature and butterfly society मतलब कि टीएनबीएस, इनके द्वारा किए गए छह साल के अध्ययन के बाद तमिलनाडु राज्य में सिरुवानी पहाड़ियां के को एक तितली सुपर हॉटस्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया है। तमिलनाडु में पाई जाने वाली कुल 325 प्रजातियों में 240 इन पहाड़ियों से संबंधित। टीएनबीएस के अनुसार यदि राज्यों की 25% चेकलिस्ट प्रजातियां एक ही क्षेत्र में पाई जाती हैं तो इसे हॉटस्पॉट के रूप में चिन्हित किया जा सकता है। याद रखिएगा, सिरियोनी पहाड़ियां जो है ये हैं तमिलनाडु राज्य के अंदर। किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी स्पेस लॉन्च सिस्टम का परीक्षण करने जा रही है जो अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट है? तो ये है अमेरिका। अमेरिका। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा 17 January 2021 को सबसे शक्तिशाली रॉकेट को लॉन्च करेगी। यह स्पेस लॉन्च सिस्टम का पहला परीक्षण आर्टेमिस कार्यक्रम का मुख्य सिस्टम है, जिसका उद्देश्य चंद्रमा पर पुरुष और महिला अंतरिक्ष यात्रियों को ले जाना है। स्पेस लॉन्च सिस्टम जो है यह 27 टन से अधिक भार चंद्रमा तक ले जा सकता है। याद रखिएगा, जो अभी तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट है ये अमेरिका के द्वारा बनाई गई है। अमेरिका। खादी प्राकृतिक क्या है जो हाल ही में खबरों में था? तो ये एक पेंट है। खादी प्राकृतिक पेंट पहली तरह का पेंट उत्पाद है जिसे खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा विकसित किया गया है। यह एक eco friendly non toxic paint है जिसमें एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण है। यह पेंट गाय के गोबर पर आधारित है और इसे भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा प्रमाणित किया गया है। तो याद रखिएगा, खादी प्राकृतिक जो है यह एक तरह का पेंट है। तो भारत का पहला जो काउडंग पेंट है वो है खादी प्राकृतिक पेंट। तो ये थे आज के current affairs. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching, have a nice day.